Hello everyone, welcome back to my channel. तो दोस्तों, स्वागत है आप सबका हमारे चैनल पर, Jahan Ham baten karte hain fashion, beauty, Lifestyle, Puja path से जुड़े हुए ऑल इन topic पर। मैं आपके साथ शेयर करती हूँ अपनी लाइफ का एक्सपीरियंस। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपको पथवारी के बारे में जानकारी देने जा रही हूँ। सो आप उसे ध्यानपूर्वक सुनिए कि पथवारी क्या है, क्यों लगाते हैं। पथवारी की कार्तिक मास से जुड़ी हुई जो कथा है वो आपने सुनी ही होंगी, बहुत सारी पहले से अपलोड नहीं तो मैं सुना दूंगी आपको। आ, पथवारी देखिए, उन्हें लगाने के घर में बहुत सारे नियम होते हैं। सबसे पहले कि अगर आपने पथवारी घर में लगा रखी है या आप लगाने की सोच रहे हैं तो उसके पहले नियम जान लें। सबसे पहले पथवारी अगर आपने घर में लगा दी है तो फिर आप घर को बंद करके कहीं नहीं जा सकते। सबसे पहला नियम आप ये समझ लें। दूसरा नियम ये है कि जो व्रती है अगर उसने पथवारी लगाई है तो वो अपने शहर से दूसरे शहर नहीं जा सकता। कहने का मतलब अगर इसमें आपने कार्तिक का व्रत आपका चल रहा है और आपके घर में या आस पड़ोस में या कहीं ऐसी जगह शादी ब्याह पड़ते हैं तो फिर आप नहीं जा सकते। इसीलिए देखिए, पूजा पाठ का हर उल्लेख है, हर स्थितियां हैं, हर चीज़ें, हमें हर काम उतना ही करना चाहिए जो हमारी क्षमता में है। पथवारी लगाने का मतलब पूरे 30 से 31 दिन की जो पूजा है हमें नियमित करनी होती है। रोज़ उन्हें प्रतिदिन उन्हें सींचना होता है, रोज़ धूप दीपक का ध्यान रखना होता है, शाम को उनका दीपदान करना होता है, सुबह में भी पूजा पाठ दीपदान करनी होती है, फिर कथाएं होती हैं। सो देखिए, आपसे जितना हो सके उतना करें, जो नहीं हो रहा है वो ज़रूरी नहीं। कार्तिक मास के बारे में कहा गया है कि आप सिर्फ नियम पूर्वक सुबह उठकर एक नियम से स्नान ही कर लेते हैं, उतना ही सफिशिएंट है। पूरे कार्तिक महीने की पूजा का, व्रत का लाभ आपको मिलता है। अब का पथवारी लगाते कैसे हैं उसे आप समझ लें। पीपल पथवारी, अगर आपने पथवारी लगा रखी है तो कोशिश करके उसके अगल-बगल फिर एक पीपल का छोटा सा वृक्ष ज़रूर लगा लें, जिससे वो पीपल पथवारी हो। ज़्यादातर ये चीज़ आपको मंदिरों में देखने को मिल जाती है, चूँकि पंडित जी वहीं तैनात रहते हैं, वो तो कहीं जाते नहीं हैं, और जिन लोगों को पूजा करनी होती है वो अपना मंदिर जाके पूजा कराते हैं। तो मैं तो आपसे यही कहूँगी, आप देख लीजिएगा, अगर आपके यहाँ आसपास मंदिर में लगी रखी है तो आप जाके मंदिर में पूजन कर दीजिएगा। उससे अच्छा फ़ायदा ये होगा कि आपको एक तो देखभाल बहुत ज़्यादा नहीं करनी पड़ेगी, बहुत ज़्यादा आपको परेशान नहीं होना पड़ेगा। आपके पास जब समय रही आप जाके उसे सिंचाइए, पूजा कराइए। आप अगर घर में लगा लेंगे तो फिर नियम थोड़े से बढ़ जाएंगे, जैसे कि वैसे भी बढ़े हुए हैं। सुबह आप 4 बजे ब्रह्म मुहूर्त में उठ के स्नान आदि करिए, फिर जो है सूर्यदेव को जल दीजिए, फिर माँ तुलसी को जो है जल दीजिए, माँ तुलसी की आरती करिए, उनका ध्यान करिए, फिर आप कार्तिकेय जी का ध्यान करिए, फिर श्री हरि विष्णु जी का ध्यान करिए, शालिग्राम जी की सेवा करिए, तो पूरा दिन लब्बो लवाब इसी सब में आपका निकल जाएगा। अगर पतवारी लगाई तो फिर पतवारी की कथा करिए, फिर उसको भी समझिए। तो इस टाइप की बहुत सारी चीज़ें हैं, तो आप चाहें तो लगा सकते हैं। नियम मैंने आपको बता दिए, दो नियम जो कि विशेष कर से हैं। इन नियमों में आप उन्हें पतवारी लगा के घर के बाहर नहीं जा सकते, घर को बंद नहीं कर सकते। जैसे नवरात्र में हम जॉब होते हैं, फिर हम घर के बाहर नहीं जाते हैं, वैसा ही नियम सीधा सीधा सा यहाँ है। अब पतवारी कई तरीक़ों से लगाई जा सकती है। सबसे पहले आप अपनी जगह समझ लें, आप पतवारी लगा रहे हैं, क्या आपके पास परिक्रमा करने की जगह है, या आप छत पे लगा लीजिए, घर के आंगन में लगा लीजिए, जहाँ पे भी आपके पास जैसी जगह हो आप वैसी लगा लीजिए। कच्ची ज़मीन है अगर, जैसे कि होता है ना कि बस कच्ची, किसी किसी घर में कच्चा आंगन होता है, बहुत सारे समझदार लोग होते हैं कच्चा आंगन छुड़वा लेते हैं थोड़ा सा, तो जब सत्यनारायण की कथा होती है तो वहीं पर गोबर से बढ़िया गाय के गोबर से लिपवा कर फिर सत्यनारायण की कथा जो है वो करवाते हैं, ठीक है। सो अगर ऐसी जगह छोड़ रखी है तो ऐसे में आप क्या करें, दो तरीके से लगा सकते हैं। एक तो मिट्टी की मेड़ टाइप की बना लें, हमारे यहाँ उसको मेड़ बोलते हैं, सो मेड़ टाइप की बना लें, उसमें लगा सकते हैं। आप ईंटे से भी पतवारी लगा सकते हैं, एक बाउंड्री टाइप की बना लीजिए, दो दो चार चार ईंटें रख के, जितने ईंटें आप रखना चाहें, जो ऊंचाई आपको लेनी हो उससे आप रख के उसमें मट्टी भर के उसमें जो वो के लगा सकते हैं, या फिर आप गमले में भी पतवारी लगा सकते हैं। ऐसा कोई ख़ास नहीं है कि नहीं हम पतवारी सिर्फ इसमें लगा सकते हैं उसमें लगा सकते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। आप एक गमला ले लीजिए, सीमेंट का ले लीजिए, मिट्टी का ले लीजिए, बहुत सारे गमले मार्केट में मिल जाते हैं, आप गमले में पतवारी लगा सकते हैं और उसके बाद विधि पूर्वक उनका विसर्जन भी कर दीजिए। एक महीने के लिए जो है वो रहेंगी। अब पतवारी लगेगी कब? पतवारी आपकी जो है वो कार्तिक मास जब से शुरू होगा उसके एक दिन पहले ही लग जाएगी। कहने का मतलब पूर्णिमा को लग जाएगी। कार्तिक प्रतिपदा से आपके स्नान शुरू होंगे, तीस तारीख को आप उसको लगा लीजिएगा। इकतीस अक्टूबर से कार्तिक शुरू हो रहा है, सो आपका स्नान होगा, साथ में उनकी जो है वो पूजन शुरू हो जाएंगे। सो ये उसका एक विशेष नियम है। पूजन में आपको क्या चाहिए? आपको चाहिए जौ और मिट्टी। गमले में आप मिट्टी रख लीजिए या जैसे भी अपनी सुविधा अनुसार आप पतवारी लगाना चाहते हैं और वो आप उस अनुसार लगा लीजिए। आपके यहाँ आंगन है आप ज़मीन में लगा लीजिए, ज़मीन नहीं है तो आप गमले में भी पतवारी लगा सकते हैं। अब ऐसे में आप अगर पतवारी लगा रहे हैं तो विशेषकर से आप आंवले का पेड़ भी एक रख लीजिए, एक जो है पतवारी जहाँ लगा रहे हैं वहाँ पीपल का पेड़ भी रख लीजिए, माँ तुलसी को भी रख लीजिए। अमावस के दिन तो इन्हें दूध से सींचने से लाभ होता ही होता है। आप इन्हें जो है पतवारी का जो नियम है, आप उन्हें दूध और दही को हल्का सा पानी में हल्का सा दूध हल्का सा दही मिला के आप इन्हें रोज़ जो है वो सींचिए। जब आप सुबह तुलसी जी को जल देंगे उसी समय आप पतवारी को भी जल देंगे। इनकी पूजा की विधि जो है वो कुछ इस प्रकार है कि सुबह जब आपने स्नान किया, आपने अपने सूर्यदेव को जल दिया, शालिग्राम जी की सेवा की, मंदिर की पूजा अर्चना की, फिर आप आएंगे अपनी पतवारी के पास।
एक दिन पहले आप लगा लीजिए, जैसे हम जौ लगाते हैं ठीक वैसे ही लगानी है, मिट्टी लगानी है। जो एक दिन पहले भिगो लीजिएगा ताकि वो बढ़िया से आराम से जल्दी से निकल आएंगे। और थोड़ा थोड़ा उसमें आप जो है जौ बो के मिट्टी में और छोड़ दीजिए। वो जैसे हम लोग नवरात्रि के जौ बो आते हैं ऊपर आ जाते हैं, ऐसे ही वो भी हरी हरी घास जो है ऊपर आ जाती हैं। अब आप पूजा कैसे करेंगे? आप सुबह जैसे आप माँ तुलसी को सींचते हैं, जल देते हैं, वैसे ही आप पतवारी को भी जल देंगे। एक दीपक माँ तुलसी के पास जलाएंगे गाय के देशी घी का, और एक दीपक जलेगा पतवारी के पास। रोज़ कुमकुम चंदन जो है आप चावल लगाते हैं उनको, इनको भी लगाएंगे। आपने जैसे माँ तुलसी को कलावा बांधा है वैसे पतवारी को भी कलावा बांधेंगे। आप उन्हें भोग प्रसाद भी चढ़ाएंगे, जैसे कि आंवला हो गया, सिंघाड़े हो गए। आंवला विशेष है, याद रखिएगा कार्तिक के महीने में आंवला विशेष है। मैं तो आपसे यहाँ तक कहती हूँ कि अगर आप पतवारी नहीं लगा सकते मत लगाइए, आंवले का पेड़ ज़रूर लगा लीजिए। और ये पेड़ वो मुड़ रही है बेटा, और आंवले का पेड़ हमेशा घर में लगा के रखिए। देखिए मेरे घर में और कुछ होना हो, आंवले का पेड़ हमेशा रहता है। कार्तिक मास में आंवले के पेड़ के वृक्ष की पूजा करना, आंवले के पेड़ के नीचे बैठ के खाना खाने से, आंवले के जो है चूर्ण या रस से स्नान करने से आपको बैकुंठ धाम की प्राप्ति होती है। बहुत लाभ है, अनेकों लाभ है। लाभ गिनवाने बैठ जाऊंगी तो एक आध घंटे का वीडियो बन जाएगा उसी लाभ में। तो इस तरीके से आप आंवले का भी पेड़ रख लीजिए। जगह इतनी बना लीजिएगा कि आप परिक्रमा लगा सकें। प्रतिदिन परिक्रमा जो भी आपको लगानी है, दस, ग्यारह, इक्कीस, इक्यावन, तो आप परिक्रमा आपने प्रतिदिन जितनी सोच रखी है, तीन लगाई या सात लगाई या ग्यारह लगाई, तो इतनी जगह बना के रखिएगा कि आप पतवारी की तुलसी जी की परिक्रमा जो है वो लगा सके। प्रतिदिन आपने जो भी उनकी परिक्रमा लगानी है परिक्रमा लगाइए। शाम को आपको उनको सींचना नहीं है, शाम को आपको उनको प्रणाम करना है और दीपक को प्रज्वलित करना है, सुबह भी और शाम को भी। जो व्रती है वो पतवारी लगा के घर के बाहर गमन नहीं कर सकता। घर के बाहर क्या मतलब, घर के बाहर आप जा सकते हैं, अपने शहर में रह सकते हैं, ऐसी जगह नहीं जा सकता, अपना शहर छोड़ के बाहर नहीं जा सकता। पतवारी लगाने के बाद घर को बंद नहीं किया जा सकता। सो अगर आप घर में दो ही लोग हैं तो विशेष ध्यान रखिएगा। अगर पतवारी लगाना चाहते हैं तो ये विधि है पतवारी लगाने की, आप लगा सकते हैं। और पतवारी लगाने के साथ साथ आप आंवले का वृक्ष ज़रूर लगाएं। आप एक बार पतवारी अगर नहीं लगाना चाहते तो मत लगाइए, लेकिन आंवले का वृक्ष जो है वो ज़रूर लगाएं। बहुत सारे लोगों को पिछले साल कमेंट आए थे कि दीदी आप लगाती हैं। देखिए मैं उतना ही करती हूँ जितना गृहस्थ आश्रम में उचित है। मैं देखिए अगर ईश्वर को मेरी पूजा से खुश होना होगा ना तो मेरे भाव से खुश हो जाएंगे, और नहीं खुश होना है तो मैं पतवारी का क्या पूरा बगीचा खड़ा कर दूँ, प्रभु नहीं खुश होंगे। अगर भाव ही नहीं है तो वो किसी चीज़ से खुश नहीं हो सकते। अगर भाव है तो वो खाली हाथ जोड़ने से ही खुश हो जाते हैं। सो देखिए मैं इस चक्कर में नहीं पड़ पाती, उसके पीछे के दो कारण हैं। एक तो ये कि मैं अकेली रहती हूँ, कोई बात हो जाएगी, कुछ हो जाएगा तो मुझे घर बंद करके ही जाना पड़ता है। चूँकि हस्बैंड का जो मामला है वो कुछ ऐसा नहीं कि चौबीस घंटे घर में ही बैठे रहते हैं, जब मौका लगता है तभी बैठ पाते हैं। तो मैं अकेली रहती हूँ, इस डर से मैं जो है वो ये काम नहीं करती। भाई आप पूजा कम कर रहे हैं, दोष ज़रूरत से ज़्यादा लग जा रहे हैं, तो पता चले ना तो पूजा का ही लाभ मिला और ना ही जो है वो हम अच्छे से पूजा पाठ निभा पाए और ना ही भगवान की आराधना कर पाए, उसका दोष और लग गया। ये तय है, अगर आपकी पूजा में कुछ विघ्न आ रहे हैं तो उसका दोष भी लगता है, ऐसा नहीं है कि नहीं लगता। जब नवरात्रि में बहुत सारे कमेंट आए थे तो मैंने यही कहा था कि अखंड दीप गलती से बुझ गया, जैसे भी बुझ गया कोई बात नहीं, आप क्षमा प्रार्थना करके उसका दान निकाल दीजिएगा। दान निकालने से दोष समाप्त हो जाते हैं, साथ ही साथ कलयुग में दान के सहारे ही आपका जीवन व्यतीत होता है। सो प्रतिदिन आप चाहें तो इस तरीके से पतवारी लगा के पूजा कर सकते हैं। माँ तुलसी जी की आरती, नमो नमो तुलसी महारानी, नमो नमो हरि की पटरानी वाली, और आप पतवारी के नीचे बैठ के कथा कर सकते हैं। ये उठा दें बेटा, ये किताब दे दें। और इस टाइप के कार्तिक मास की जो है वो किताब आती है, तो आप ये किताब ले लीजिएगा। इसमें सभी महात्म्य दिए गए हैं, मतलब एकादशी के बारे में जो कुछ है, सभी जानकारियाँ, सब कुछ, मतलब हर एक चीज़ इसमें, तुलसी जी के विवाह से लेके हर एक चीज़ जो है, तुलसी जी की कहानी, तुलसी वृक्ष के बारे में, पीपल वृक्ष के बारे में, तुलसी विवाह संस्कार के बारे में, तुलसी विवाह विधि, सब कुछ इसमें जो है वो जो ये पूरे अध्याय हैं अब पैंतीस, तो ये पैंतीस अध्याय पूरे दिए गए हुए हैं इसमें। सो आप प्रतिदिन जो है वो जितने पढ़ सके उतना अपने अनुसार जो है क्षमता, वैसे तो प्रतिदिन एक पढ़ना चाहिए, तो आप उसमें त्रयोदशी में वहाँ पे बढ़ जाएंगे, तो आपके आगे चल के दो तीन अध्याय ज़्यादा हो जाते हैं जो कि एक दो दिन में पूरे हो जाते हैं। ऐसा नहीं बहुत बड़े बड़े अध्याय नहीं, अगर आप कहेंगे तो मैं प्रतिदिन आपको एक अध्याय ज़रूर सुना दूंगी। पांच इनकी प्रमुख कहानियाँ हैं, जिसमें पीपल की है और पीपल पथ, क्या बोल रही थी मैं, एक पीपल की है, एक तुलसी जी की है, इसी प्रकार से पांच कहानियां हैं। तो आप कहेंगे तो मैं कहानियां भी सुना दूंगी। सो जो बहुत सारे लोगों का कमेंट था कि दीदी हम लगाना चाहते हैं पथवारी, आप लगाना चाहते हैं तो बिल्कुल लगा सकते हैं, बस थोड़ा सा यही नियमों का आपको पालन करना है। और देखिए मैं फिर से वही बात कहूँगी कि जो चीज़ निभाई जा सके उसी चीज़ को करिए। देखा देखी शौक में आके कोई ऐसा काम मत करिए कि आप अपना ही नुकसान कर बैठे। तो जितना आपसे निभ रहा है पूजा पाठ आप उतना करिए, नहीं तो कार्तिक मास की तो बहुत सारी व्याख्याएं हैं। आप सिर्फ स्नान कर लेते हैं उससे भी पुण्य मिलता है, पूरे महीने आप स्नान नहीं कर सकते तो सिर्फ त्रिकार्तिक व्रत कर लेते हैं तो उससे भी आपको पूजा का पुण्य लाभ मिलता है। तो फ्रेंड्स आशा करती हूँ ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो then like share subscribe comment करना मत भूलेगा। अगर कुछ लोग पूछे कार्तिक कब से शुरू हो रहा है तो मैं बता देती हूँ इकतीस तारीख से शुरू हो रहा है, दिन शनिवार, और इकतीस अक्टूबर से जो है वो शुरू हो रहा है। तो फ्रेंड्स मैं मिलती हूँ विद न्यू वीडियो, तब तक के लिए जय Shri Krishna, Radhe Radhe, bye bye friends, bye bye.